हाँ दोस्तों मैं डॉक्टर नीता राती वाइटल क्लिनिक न्यू डेली इंडिया से बात कर रही है यहाँ वाइटल क्लिनिक जो है यह बेसिकली कॉस्मेटिक करेक्टिव सरजरी और नॉन सर्जिकल इलाज करता है यहाँ पर जो हम देखते हैं जादतर बच्चे आते हैं जो मेन समस्या है वह एक छाती का उभार उन्हें लगता है कि शयद बच्चा मोटा है एक्सराइज नहीं कर रहा इस वज़े से यह छाती का उभार आ रहा है परन्तु बात यह नहीं है छाती का उभार जब बच्चों में 12 से 14 साल या 15 साल की उमर में शुरू होता है इसका म प्राइज नहीं शुरू हो जाती है लड़कियों की ब्रेस्ट की तरह पर इसमें कोई प्राब्लम नहीं है यह ठीक किया जा सकता है इसका एक ही इलाज होता है कि उसे आप अपरेशन से हटा दे क्यूंकि जब लड़कियों की ब्रेस्ट होती है वो किसी भी एक्सरसाइज स और किसी दवाईयों से इंजेक्शन से उसको गाइब नहीं किया जा सकता जिम वगेरा से वो गाइब नहीं किया जा सकता उसका एक ही इलाज है उसे निकाल दे अब इलाज करते समय जो सबसे बड़ी चिंता माबाप को होती है बच्चों के बारे में वो यह है कि इसमें पड़ेगा और इससे कोई नुकसान तो नहीं होंगे पर यह मैं आपको बिल्कुल तसली दे दूं कि इससे कोई नुकसान नहीं है वो इसलिए नहीं है उसके कारण है यह जो है यह इसलिए बनता है क्योंकि हॉर्मोनल इंबैलन्स है बाड़ी में तो इसके हटाने से कोई बोड़ी में किसी हॉर्मोन का फरक नहीं पड़ता, नमबर वन, सेकिंड इस कि ये जो है, ये फैट की वज़े से नहीं है, मुटापे की वज़े से नहीं है, तो जितना मर्जी कोई मुटापा कम कर ले, छाती नहीं ख़तम होती है, तो वो तो उभार बना रहता है, और दूसरा इसका बच्चे की ग्रोथ पे कोई फरक नहीं पड़ता, रादर फाइदा होता है, क्योंकि बच्चे जिनकी चाती में उभार आ जाता है, वो थोड़ा अपना एक confidence level लूज करने लगते हैं, वो उतने तो जोग के चलते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि कोई सामने वाला इसे देखना सके, तो जब इसकी सरजरी हो जाती है, तो वो उनमें confidence level इंप्रूव हो जाता है, उनकी पढ़ाई में ध्यान जादा अच्छी तरह लगने लगता है, वो conscious नहीं होते हैं, तो एक personality development जो कि हम चाहते हैं कि हमारे बच्चों में एक अच्छी personality develop हो जाए, वो personality हम देख सकते हैं, तो इसी लिए इस सरजरी को जल्दी से जल्दी कराना चाहिए, कि बच्चे में हीन भावना घर ना कर ले, तीसरी चीज़ यह है कि जब हम इसको निकालते हैं, तो हम यहाँ vital clinic में special तरीके से होता है that is called tumiscent awake technique, मतलब हम सुन करके करते हैं, तो बच्चे में बिहोशी का भी risk नहीं है, क्योंकि अक्सर्ब माबाप को रहता है कि अरे बिहोश करेंगे, पता नहीं क्या होगा, होश आएगा कि नहीं आएगा या और कोई risk, तो बच्चा तो healthy है, कोई बीमार तो है नहीं, कोई emergency तो है नहीं, तो उसको एक healthy तरीके से ही surgery हो तो better रहता है, तो इसमें सुन करके होता है, तो बच्चे को यह लगता ही नहीं कि कोई operation हो गया, सुबह अपना नाश्टा करके घर से आते हैं, क्लिनिक पे साड़े नौ पहुंच जाते हैं, हमको एक डेट घंटा लगता है हम त्यारी करने में, बस उसके बाद हम करते हैं, डेट से दो घंटे या ठाई घंटे लगते हैं, डिपेंड करता है कि साइस कितना बड़ा है, उसके बाद वो अपना घर जा सकते हैं, सिर डेट से दो के बीच में, दुपहर में अपना घर जाये, घर जाके खाना खाये, उसके बाद कोई दर्द नहीं होता, कोई ब्लीडिंग नहीं होती बारा से बीस घंटे तक there is no pain ट्यूमिसेंट अवेक प्यॉर टेक्नीक का यही फाइदा है तो एक आपको यह बिल्कुल एहसास ही नहीं होता कि मेरी सरजरी भी हो गई और मैं अपना नॉर्मल की तरह घर में जाते हैं तो कोई आसपास वाला अगर कोई देख लेकार से उतरते समया कि यह बिमार है इसका आपरेशन ऐसी कोई feeling नहीं होती तो किसी को पता नहीं चलता कि सरजरी हो गई, मेरा इलाज भी हो गया बस उसके बाद आपको एक दिन का gap देके आके यहाँ पर dressing remove करानी है जो कि यह चोटी सी dressing होती है उसके बाद कुछ करने की जरूरत नहीं है healing body का एक अपना तरीका है, वो अपना heal कर लेता है और 40 दिन लगते हैं body को अपनी normal situation, delivery किसी lady की होती है तो भी तो हम कहते हैं, 40 दिन, 40 दिन, तो 40 दिन शरीर लेता है किसी भी operation, चोट को ठीक करने में, लेकिन उसमें आपको कोई rest की जरूरत नहीं है आप अपना normal काम करते हैं, rest तो आपने first day भी नहीं किया अपना आराम से चल के घरी जा रहे हैं, सो कोई problem नहीं है तो risk इसका नहीं है, तूसरा bleeding का कोई risk नहीं है क्योंकि जब tumourcent awake technique से हम करते हैं, तो वो area bloodless होता है कोई bleeding नहीं होती, तो क्योंकि bleeding नहीं होती, इसलिए जो surgery हम करते हैं हम पूरी तरह से पूरी तसली से कर सकते हैं, तो उसको दुबारा कराने की जरूरत नहीं है कभी भी, क्योंकि हमारे पर बहुत ऐसे बच्चे आते हैं, जो कहीं भी किसी बड़े अस्पताल में करवा के आए हैं लेकिन क्योंकि बेहोशी में किया जाता है, और कुछ भी कारण हो गया, तो पूरा नहीं निकल पाया ग्लाइंड या फैट, तो वो दुबारा से उनको दिखने लगता है, तो ऐसी सिचुएशन इस ट्रिमसेंट अवेक टेकनीक में नहीं होती, इसमें यह है कि आप तसली से पूरा कर सकते हैं, और बहुत अच्छे रिजल्ट, जो कट है, उसकी स्टिचिंग भी स्किन में वो बहुत ही मिनिमल पड़ता है, कोई ऐसा दिखाई नहीं देता सामने से, जब आप यहाँ पे आएंगे एक बार कंसल्ट करने के लिए, तो हम आपको सारी पिच्चर दिखा सकते हैं, कि किस तरह का निशान है, कहां कट लगता है, कैसे बच्चा चल रहा है, बैसे वीडियो दिखेंगे, आप उन्हें देखें, आपकी तसल्ली और होगी, कि हमने जो बात कही है, वो सही है कि नहीं है, क्योंकि वीडियो तो सही देखता के पिच्चर लेता है, तो आप उसे देखें, और अगर फिर भी आपकी कोई भी क्वेरी होती है, कोई भी सवाल है, क 2333 और एड्रेस है L3 South Extension to New Delhi तो आप कभी भी अपना आके यहाँ पे हमें consult कर सकते हैं या फोन द्वारा हमें हमसे कुछ भी पूच सकते हैं Thank you so much